दोस्तों, आखिरकार वो दिन आ ही गया जिस दिन का हम लोग काफी समय से इंतजार कर रहे थे। फाइनली बजाज कंपनी ने सबसे एफोर्डेबल सस्ती Electric Scooter लॉन्च कर दिया, जिसका नाम है bajaj chetak 2901। जिस प्राइस पॉइंट में इस गाड़ी को लॉन्च किया वो काबिले तारीफ है। अब ये गाड़ी सबसे ज्यादा डिमांडिंग बनने वाली है। जब से इस गाड़ी को लॉन्च किया गया, एक कंपनी को बहुत ज्यादा तकलीफ होने वाली है, वो है ओला इलेक्ट्रिक। ओला का सबसे ज्यादा दबदबा है एक लाख के अंदर Electric Scooter पे है। सबसे ज्यादा बिकने वाली जो Electric Scooter है उनकी ओला की एक लाख के अंदर ही है, और उसमें से भी सबसे ज्यादा बिकने वाली गाड़ी है OLA S1X Plus, क्योंकि उसमें थोड़े स्पेसिफिकेशन वाइज ज्यादा देखने को मिलता है। लास्ट वीडियो में किसी ने बोला था कि यार अब बताओ कि भैया कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए, OLA S1X Plus या bajaj chetak 2901। आइए इसी चीज के ऊपर बात करते हैं इस वीडियो में। OLA S1X Plus and bajaj chetak 2901 design की बात करते हैं। ओला इलेक्ट्रिक काफी फ्यूचरिस्टिक लगती है और यंगस्टर को फोकस करके बनाई गई है। थोड़ी सी राउंडिश देखने को मिलती है बट फ्रेश लुक के साथ आती है। फ्रंट में डुअल प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलता है। काफी फ्यूचरिस्टिक डिजाइन में पहली बार से बोलता हूँ। और आजकल इस गाड़ी में प्रैक्टिकलिटी भी ज्यादा अच्छी देखने को मिलती है, लाइक अंडर सीट स्टोरेज भी अच्छा है, फ्लोर बोर्ड भी काफी अच्छा है। तो ओवरऑल देखोगे तो इनका जो मेन टारगेट है वो ज्यादातर यंगस्टर पे है। अब बात करते हैं bajaj chetak की, तो इनका जो स्टाइलिंग है वो थोड़ा सा हटके अलग है, क्योंकि ये बनाते हैं विंटेज टाइप की Electric Scooter, और ये जो Electric Scooter है ये एक्चुअल में विंटेज है बट विद modern features. इस गाड़ी का जो मेन टारगेट ऑडियंस है वो लोग है जो ऑफिस जाते हैं आते हैं, फैमिली के लिए Electric Scooter चाहिए, ये गाड़ी उन लोग को टारगेट करती ही करती है। डिजाइन एक सब्जेक्टिव पार्ट है बट यहाँ पे मॉडर्नाइजेशन ओला का बहुत अच्छा है, बट फिट एंड फिनिश एक ग्लोरी होता है ना किसी Electric Scooter में, मतलब देख के लगता है वाओ क्या फिनिशिंग है, वो bajaj chetak को देख के लगता है। नेक्स्ट चीज आती है हार्डवेयर की, तो हार्डवेयर भी दोनों गाड़ियों में काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलती है। लाइक ओला में आपको मिलता है फ्रंट में डुअल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, रियर में भी आपको डुअल सस्पेंशन देखने को मिलता है। 12 इंच का स्टील व्हील है, अलॉय व्हील नहीं है, स्टील व्हील है। फ्रंट एंड रियर में यहाँ पे drum brake and combi brake system है। वही bajaj chetak की बात करते हैं तो यहाँ पे हार्डवेयर में मिलता है फ्रंट एंड रियर में सिंगल साइडेड स्विंग आर्म वाला सस्पेंशन। यस, डुअल सस्पेंशन आगे और पीछे नहीं है, सिंगल सिंगल सस्पेंशन है, लेकिन क्वालिटी बहुत ही बेहतर है। सेकंड, यहाँ पे मिलता है आपको एलॉय व्हील 12 इंच का, फ्रंट एंड रियर में यहाँ पे आप ड्रम ब्रेक आ चुका है क्योंकि कॉस्ट कट किया है कंपनी ने इस गाड़ी में। तो यहाँ पे डिजाइन एक सब्जेक्टिव पार्ट हो गया, बट हार्डवेयर में सस्पेंशन वाइज ओला बेटर है, बट लुक एंड फील और अगर सॉलिड की बात करें तो यस बजाज की गाड़ी ज्यादा फेवरेबल है। नेक्स्ट बात करते हैं इनके battery and the motor. Ola electric में मिलता है BLDC मोटर, जो कि इनिशियल में थोड़ा सा पावर हंग्री है, आगे जाके उतना नहीं करता, बट BLDC का एक प्लस पॉइंट होता है कि यहाँ पे टॉर्क काफी अच्छा होता है रेदर PMSM मोटर. यहाँ पे जो कंटिन्यूस पावर है दैट इज 2.7 किलोवाट एंड मैक्सिमम पावर आउटपुट है 6 किलोवाट एंड इस गाड़ी का जो रेंज है ARI सर्टिफाइड है 101 किलोमीटर। 3 किलोवाट आवर की battery पैक दी गई और 7.4 आवर्स में ये गाड़ी की battery फुल चार्ज हो जाती है। bajaj chetak, यहाँ पे जो सबसे बड़ा चेंजेस मिलता है वो है मोटर। bajaj chetak में मिलता है M S M motor, side mounted motor है, गियरिंग के थ्रू पीछे वाला टायर चलता है, कोई भी बीएलडीसी मोटर नहीं है। और ये जो मोटर है इसकी लाइफ बीएलडीसी से बहुत ही ज्यादा होती है और अच्छी होती है। Bajaj Chetak 2901 का पावर आउटपुट है 4 किलोवाट और इस गाड़ी की जो टॉप स्पीड है that is 63 kilometre per hour. हाँ, स्पीड इसकी कम है। इस गाड़ी की जो रेंज है वो है 123 किलोमीटर, 2.9 किलोवाट आवर की battery पैक दी गई है, 123 किलोमीटर की आईडीसी रेंज है और 6 घंटे में इसकी battery फुल्ली चार्ज हो जाती है। इसमें टेक पैक भी एक अलग से एक ऑप्शन है जिसके लिए आपको 3000 और देना पड़ेगा, जिसमें आपको एक्स्ट्रा एक मोड मिलता है, क्योंकि ओला में आपको 3 मोड मिलता है और इसमें सिंगल मोड मिलता है विदाउट टेक पैक। आप विद टेक के साथ जाते हो तो आपका 2 मोड हो जाता है, eco and sport mode, but 63 kilometre per hour की टॉप स्पीड ही मिलने वाली है। मैं एक और चीज मैं बोलना चाहूंगा जो मैं पहले बोला नहीं है, Ola S1X plus and Bajaj Chetak 2901 में सिर्फ और सिर्फ 6000 रुपए का फर्क है, मतलब 6000 से 1 रुपए कम कर दो, इतना ही फर्क, उससे ज्यादा फर्क नहीं। इतने प्राइस पॉइंट में Bajaj Chetak बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है। अब आप लोग बोलोगे कि यार चेतक में 2.9 किलोवाट आवर battery पैक है और ओला में 3 किलोवाट आवर battery पैक है, बट ओला ज्यादा रेंज निकाल रहा है, वही बजाज रेंज कम निकाल रहा है, तो ऐसे में तो ओला ज्यादा बेटर है। वेल, मैं आपको बता दूं बजाज की जो चेतक है इसका weight Ola S1X plus से ज्यादा है, क्योंकि ये मेटल बॉडी के साथ आती है, इसी कारण से इसका जो रेंज है वो कम है, क्योंकि इतना जो हैवी है गाड़ी उसको अगर इंजन को पुश करना है हैवी के साथ, पर्सन के साथ, तो रेंज ड्रॉप तो होगा ही होगा, कम रेंज मिलेगा। अगर ये गाड़ी फाइबर बॉडी होती तो इसकी रेंज भी ज्यादा होती। नेक्स्ट बात करते हैं फीचर्स की। तो फीचर्स देखो दोनों गाड़ियों में ज्यादा नहीं है, बट हाँ ओला में एक एज है जो मैं आगे बताता हूँ। फीचर्स में ओला में मिलता है 5 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन, बट यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी है, कॉल, म्यूजिक, ये सारे अलर्ट्स तो है ही है, ये सारे नोटिफिकेशन तो है ही है। वही Bajaj Chetak की बात करते हैं तो यहाँ पे एक सर्कुलर डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन है जो कि कलरफुल है, लेकिन इसमें कोई टर्न बाय टर्न नेविगेशन ये सारी चीजें नहीं है। और अगर आपको ऐप सपोर्ट भी चाहिए तो उसके लिए टेक पैक लेना पड़ेगा, तब जाके आप सारी चीजें कर सकते हो। तो यहाँ पे ओला बेटर है। लास्ट आती है प्राइसिंग। तो प्राइसिंग में देखा जाए तो ओला आती है 89,999 की, 95,998 की। तो दोनों गाड़ियों में 6000 का पूरा पूरा फर्क है। तो 6000 में आप कौन सी गाड़ी लेना चाहिए? पहले बात करते हैं Bajaj Chetak। Bajaj Chetak आपको क्यों लेना चाहिए? क्योंकि इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, आफ्टर सेल सर्विस है, रेंज एक्यूरेट है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे बट इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं है, और फैमिली के किसी भी मेंबर के ऊपर ये गाड़ी इजीली सूट करती है। और यहाँ पे प्लस पॉइंट होता है जो साइड माउंटेड मोटर है उसका, क्योंकि ये एक स्टेप ऊपर हो जाती है। डिसएडवांटेज सबसे पहला है इसका बूट स्पेस। सेकंड डिसएडवांटेज इसकी टॉप स्पीड काफी कम है, प्राइस थोड़ा सा ज्यादा है बट उतना नहीं है अगर कंपटीशन के हिसाब से देखा जाए तो, क्योंकि कंपनियां बहुत प्रोवाइड कर रही है। ओला की बात करते हैं, यहाँ पे एडवांटेज है इसका रेंज, दूसरा फ्यूचरिस्टिक डिजाइन, तीसरा वो है स्टोरेज। स्टोरेज काफी अच्छा है, बेस्ट है, 30 फोर लीटर का स्टोरेज है, जो कि मेरे हिसाब से काफी मैसिव है। डेली यूज के हिसाब से ओला की गाड़ी प्रैक्टिकली काफी बेटर है एज कंपेयर टू बजाज। लेकिन ओला का जो सबसे बड़ा इशू है, पहली चीज फिट एंड फिनिश बहुत ही बेकार, सेकंड आफ्टर सेल सर्विस बहुत ही बेकार। इतने लोगों के इशू पड़े हुए बट वो अभी तक रेक्टिफाई भी नहीं होते, होते तो एक से दो महीने लगते। मतलब आफ्टर सेल सर्विस तो भाई बहुत ही खराब है। कम प्राइस में अच्छी गाड़ी मिलती है, ये बुरा नहीं है। और एक और चीज जो इसमें नेगेटिव है एज कंपेयर bajaj chetak, यहाँ पे आता है बीएलडीसी मोटर। एक स्टेप ऊपर देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ छह हजार लगाने पे अगर आपको bajaj chetak with PMSM motor के साथ मिलती है, साइड माउंटेड मोटर मिलती है, तो फिर आप बीएलडीसी मोटर पे क्यों जाओगे? बेटर कि आप एक लेवल ऊपर जाओगे तो ज्यादा बेटर है। आई होप आपको मैं समझा पाया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और इन दोनों में से लेना है तो भैया छह हजार लगा के बजाज ले लो, लंबे समय तक के लिए कोई इशू नहीं होने वाला। ओला में एक प्लस पॉइंट है कि वहां पे आपको आठ साल की battery वारंटी मिलती है। रेस्ट आपके ऊपर छोड़ देता हूं, आपको जैसा सही लगे वैसा आप कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।